नमश्कार जस्पटेलन शाही किचन में आपका स्वागत है आज हमने बनाए हैं गोड़ और तिल के लड़ू और तिल की बर्फी ये तिल के वेंजर सर्दियों में जादा तर मकत सकरांती के टाइम में बनाए जाते हैं तिल की तासीर जो है गरम होती है और ये एंटी एजिं बिटामीन, मिनरल्स, भरपूर मातरा में पाए जाते हैं पर आज के दौर में ये बहुत ही जादा जुरूरी हो गया है कि आप जो भी चीज बनाए अपने घर में अपने हाथ से बनी भी हाईजिनिक वे से बनाए तो आप इन स्वादिष्ट वेंजनों को इस टाइम में ब जाल का सा पिंक होने तक इसे भूनेंगे इसे हमने ज्यादा नहीं भूनना क्योंकि अगर तिल ज्यादा भून जाते हैं तो ये कड़वे हो जाते हैं तो इसे हम लगातार चलाते हुए मीडियम लोग गैस के ओपर इसे हम भूनेंगे दिखिए तिल अच्छी तरह से भून चुके हैं ये लाइट पिंक हो चुके हैं और इन में से चटकने की अवाज भी आ रही है तो अब हम इसे स्टेज में कैस की फ्लेम को कर देंगे ओफ इसे इन तिलों को हम निकाल देंगे एक प्लेट में ठंडा होने के लिए फिर इसक जीमें से हम दो कमच तल के निकाल के अलग कर लेते हैं तो तो हम हम इसे इस प्लेट में निकाल देंगे अब हमने फिर से टाहि को रख लिया गैस की ओपर गैस की फ्लेम को बिलकुल कर देंगे लोख फे इसमें हम डालेंगे 2ुकप दूर के यह measurement वही सेम है जिस कप से मैंने तिल लीं है तो दो कप दूद के डाल के डाल देंगे एक कप चीनी है जिसे मैंने यह बारीक पीस लिया और इसी में मैंने पांच इलाइची को पीस लिया अब दूद में बॉइलाना शुरू हो गया गैस की फलेम को कर देंगे मीडियम पे औ अब इसमें डाल देंगे 6 चम्मच desiccated coconut के इसे भी हम अच्छी तरह से हिला देंगे अब हम इसमें डाल रहे हैं दो चम्मच ताचा दूद की मलाई आप इसकी जगह पे मावा डालना चाते हो तो मावा भी डाल सकते हो अब हम इस्टेज में डालेंगे इसमें दो चम्मच देशीखी के तूद को बलते हुए पांच मिनट हो गए हैं तो हम गैस की फ्लेम को कर देंगे लोपे हमने तिल को दरदरा सा पीस लिया था वो डाल देंगे इसी में इसके लंप्स खतम होने तक कि ने अच्छी तरह से मिलाएंगे हम और इसी में ही हम ये डाल देंगे दो हम्रा कईशचा कें अलत्छ ने निकालकर रखे थे हमिसे मीडियम फिलेम के ओपर इस सी तरह से ओण पाएंगे कि जब तक यह मिक्सचर अच्छी तरह से बाइंट होना शुरू हो जाए यह दस मिनट पकाने के बाद मिक्सचर गाड़ा होना शुरू हो गया वह सब यह हम इसे दो मिनट और पकाएंगे हम इसे निकाल लेंगे थाली में और जमने के लिए रख देंगे इसे इस थाली को हम घी से कर रहे हैं ग्रीस उपर हम डाल देंगे सारा मिक्सचर हमने बर्फी को अच्छी तरह से फैला लिए तो इसको हम करते हैं पिश्टाशियों से गार्निश आप किसी भी ड्राइफूट से इसे आप गार्निश कर सकते हो अगर आप नहीं करना चाते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो अब इसे हम हलका सा कर देंगे टैप और इसे रख देंगे हम एक घंटे के लिए साइट पे तो फिर इसकी करेंगे अब कटेंगे हम हमने दो कप लिए हैं तिल ये वेट में 200 ग्राम है इसे हम पिंक होने तक अच्छी तरह से इसे हिलाएंगे अब हमने गैस की फ्लेम को कर दिया है आफ क्योंकि हमारे तिल चटकने शुरू हो गए थे और इनका कलर भी चेंज हो चुक है तो हम इसे रखते हैं अलग प्लेट में ठंडा होने के लिए हम इनमेस से हाफ तीलों को ग्राइंड करेंगे और हाफ तीलों को हम इस पर काही रखेंगे तिल के लड़ू जिसे की मकर सक्रांती पे बनाया जाता है जिसे हम तिलकुट बोलते हैं इसके लिए हमने लिया है एक कप दूध में हमने डाल दिया इसमें एकप मिल्क पाउडर अगर आप मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते तो आप मावा भी ले सकते हो इसे हम अच्छी तरह से ही लाते हुए जब तक इसमें इसे लंप्स ना खतम हो जाएं इसे चलाते रहेंगे अब हम इसमें दो चमच देशी घी के डाल देंगे यह हमने दूर और मिल्क पाउडर डाला था तो इसका वो मावा बनना शुरू हो गया यह इंस्टेंट मावा है अगर आप इसमें बजार से लाके मावा डालना चाहते हो तो उसे पहले भून के डालिए अगर आप अपने घर में ही दूद से मावा बनाना चाहते हो तो आप दूद से भी मावा बना सकते हो इसको ज्यादा हमने काड़ा नहीं करना तो अब हम इस स्टेज में इसमें डाल रहे हैं जैगरी पाउडर अगर आप चाहो तो आप गुड़ को भी अच्छी तरह से काटके डाल सकते हो बारी टुकडो में तो गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल लो पे ही रखे तो अब हम डालेंगे इसमें हमने तिल भी लिये थे दो कप और हम जैगरी पाउडर भी अब हम इसमें डालेंगे दो कप डालेंगे तो इसे भी अच्छी तरह से मिलाते हुए हम हिलाएंगे ये जैगरी पाउडर अब हमारे मावा में अच्छी तरह से मिक्स हो चुक है तो इसमें हम इसे स्टेज में डालेंगे दो चम्मच देशी घी के और इस टाइम पे घी डालने से क्या होता है कि जो लड़ू है हमारे उनमें बहुत ही अच्छी शाइन आएगी अब हमने इसे एक उबाल आने तक अच्छी तरह से हिलाते हुए इसे पकान है अब देखिए ये इस मिक्स्चर में बॉइलाना शुरू हो गया है अब हम इस स्टेज में इसमें डाल देंगे एक कप डेसिकेटिड कोकोनेट आप चाहो तो आप जो खोपरा होता है सूखा नार जुए हैं इससे अच्छी तरह से मिय्क्स करेंगे गैस की फ्लेम को हम लो पे हम रख़ेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने तिल पीस के रखें और इसी के साथ जो हमने तिल थोड़े से ऐसे ही रख लिये थे पीसे नहीं थे वो भी हम इसमें डाल देंगे तो इन सभी चीजों को हम कर देंगे mix अब इस स्टेज में हम इसमें डाल देंगे थोड़े से ड्राइफ रूट हैं यह दो चम्मच किश्मिश हैं दो चम्मच बादाम हैं और दो चम्मच पिश्टाश्यों हैं आप जो भी ड्राइफ रूट इसमें डालना चाते हो वो डाल सकते हो जो स्किप करना चाते हो वो नहीं तो ये ज़्यादा हाड हो जाएगा ये दिखिए ये अच्छी तरह से बाइंड होना शुरू हो गया है तो अब हम इसे स्टेज में गैस की फ्लेम को कर देते हैं अब हम इसके लड़ू बांधना शुरू करते हैं हाथ के उपर हमने लगा लिया थोड़ा सा घी ये ये हमारे तिल गुड के लड़ू जिसे इने मकर सक्रांती पे बनाया जाता है और ये हमारी तिल की बर्फी ये बहुत ही टेस्टी बन के तियार हुए हैं दोनों चीजे हमने तिल से बनाई हैं जिसे की सर्दियों में ही खाया जाता है इन तिलों में बहुत ही ज़्यादा केल्शियम और प्रोटीन बहुत ज़्यादा मात्रा में पाये जाता है और इनकी तासीर भी गर्म होती है इसलिए इसे सर्दियों में खाते हैं स्पेशली मकर सक्रांती पे इसके बहुत ही ज़्यादा वियंजन बनते हैं यह हमने जो तिल गुड के लड़ू बनाए हैं सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने है और जिस स्टाइल से मैंने इजी वे से बनाने सिखाया है आप इने अपने घर में बनाईए ताकि इस दौर में हम जो भी चीज बनाए अपने घर में अपने हाथ से बनी हाईजिनिक वे से हम चीजे बना के खाये आप इने बनाईए खाये और अपने तिहार का मज़ा दुगना कीजिए आप मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद